कई वक्त मैं बताऊं, EMERGENCY की प्रार्थनाएं काम नहीं करती, आपको यह समझ होनी चाहिए। क्यों आप सीरियस नहीं लेते प्रभु की हजूरी में? क्यों कई बार आप सीरियस नहीं होते? क्यों कई बार छोटी सी बात के कारण आप संडे मिस कर लेते हैं? आप जब सीरियस नहीं रहते, फिर आप जब EMERGENCY में प्रेयर करते हैं कि एक महीने से चर्च नहीं गए, एक महीने से कुछ भी कर रहे हो, एक महीने से कुछ भी प्रॉब्लम में हो, और उसके बाद जब विपत्ति आई, लेकिन प्रार्थना में लग रहे हो कि परीक्षा में ना पढ़ो, प्रार्थना छोड़ दी, भवन आना छोड़ दिया, अब परीक्षा आ गई, अब क्या कर रहे हैं? EMERGENCY वाली प्रेयर, अब आ रहे चर्च। जीसस ही बचा सकता है इससे, तो ये तो हीलिंग जीसस ही कर सकता है, ऐसी गवाहियां तो चर्च में ही सुनी है, जीसस ही बचा सकता है। सब कुछ ठीक है पर मेरा मन शांत नहीं है, शांति तो चर्च ही दे सकती है, जीसस ही दे सकता है, मुझे चर्च ही जाना होगा। आप समझ रखते। फिर कई बार EMERGENCY की प्रार्थना लोगों की काम नहीं करती, क्योंकि शरीर में प्रार्थना कर रहे हैं, स्पिरिचुअल प्रार्थना नहीं कर रहे हैं, मन यहोवा से दूर है। ये लोग होठों से तो मेरा आदर करते हैं पर इनके हृदय मुझसे दूर हैं, अब हृदय नहीं जुड़ता। तो फिर जैसे कई लोग जब गाड़ी लेके जाते, चार पहिए होते, एक पहिया डिग्गी में होता है, स्टपनी, उसमें एक टायर होता है जिसमें हमेशा पंचर लगा के उसे रखा होता है, इसमें हवा भर के रखी होती है कि रास्ते में कभी कहीं भी गाड़ी पंचर हो जाए, लोगों को कितना ख्याल होता है, लोगों को ख्याल होता है ना, हर एक ड्राइवर जो समझदार है वो स्टपनी रखेगा, एक्स्ट्रा टायर गाड़ी में रखता है, वो रखना जरूरी है। कई लोग इसे नहीं रखते। फिर जब रोड में कहीं चले जाएं, सोचो अब रास्ते में 20 किलोमीटर ना तो आगे कोई पंचर वाली जगह है, ये तो स्कूटर तो नहीं है, मोटरसाइकिल तो नहीं है कि धक्का लगा के 1-2 किलोमीटर ले जाओगे। समझ है, पता है टायर रेडी रखना है, और टायर रेडी भी रखना है, और टायर फिट करना भी खुद आना चाहिए, नहीं तो हाथ देते रहोगे। हाँ जी रोक ली गाड़ी, पर जरूरत क्या है? हाँ जी टायर फिट करवाना था, ओ हमने सोचा छोटा मोटा काम होगा, हम जल्दबाजी में सॉरी भाई हम नहीं कर सकते। समझ पाए? आप पूरी तैयारी रखते हो, आपको पता है ये काम मुझे सीखना भी, इस तरह वचन सीखने आपके लिए जरूरी होते हैं। तो फिर जब आपका, आप टायर को यूज करते हैं EMERGENCY में और आप अपना सफर पूरा कर लेते हैं, फिर आगे जाके भी आप क्या करते हो, आप जितनी भी जल्दीबाजी में हो, अब आपको पता थोड़ा बहुत चल जाएगा, आप उस टायर को पंचर लगाते हो, फिर गाड़ी में रखते हो, ऐसा ना कि और आगे हो जाए, समझदारी रखते हो। कई बार याद रखो कि टायर भी पंचर निकलता है, कि आपका पंचर टायर है, आपने उसे रख लिया, आगे जाके फिर गाड़ी पंचर हो गई, अब तो स्टपनी भी पंचर है, वो भी काम नहीं देगी, अब क्या करोगे?
इसी तरह अलर्टनेस, इसे बोलते हैं अलर्टनेस, एग्जाम्पल के द्वारा, उदाहरण के द्वारा आपको अलर्ट रहना होता है अपनी आत्मिक उन्नति के लिए, स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए। तो फिर आप जब जैसे ही चर्च में आते हैं आप ग्रोथ करते हैं। फिर कई बार EMERGENCY की प्रार्थनाएं काम नहीं करती। दानियल ने EMERGENCY प्रार्थना नहीं की, वो पहले ही तीन टाइम प्रार्थना करता था। जब संकट आया वो यहोवा के सामने गया। शद्रक मेशक अबेदनगो पहले ही यहोवा के साथ बने रहे, जब संकट आया वो खड़े हो पाए विश्वास से। पतरस ने रात को प्रार्थना नहीं की, प्रभु ने कहा जागते रहो, परीक्षा में ना पड़ो। रात को नींद आ रही है सो गए, प्रभु ने फिर उठाया, नींद आ रही है सो गए, प्रभु ने फिर उठाया, नींद आ रही है सो गए। सुबह जब उठे, जब जीसस को कोड़े मारे जा रहे हैं, मार के क्रूस पर लेके जा रहे हैं, लोग कह रहे हैं ये पतरस भी तो इसके साथ है ना, ये भी तो मैंने साथ देखा है। वो कहता मैं नहीं। दूसरे बंदे ने बोला, उसको कह रहा मैं नहीं, कह रहा श्रापित हो गया, मैं नहीं, झूठ नहीं बोलता मैं, मैं नहीं हूं। वो डर गया क्योंकि पतरस के बाद दलेरी नहीं रही, उसने इनकार कर दिया प्रभु का, मैं नहीं इन्हूं जानता, जो सबसे ज्यादा प्यार करता था। क्या प्रार्थना के बिना आप कुछ भी नहीं हो, स्पिरिचुअल ग्रोथ के बिना। उसने इनकार कर दिया प्रभु ने, प्रभु का। तो इसीलिए अब पतरस जब मुर्दों में से जी उठे, जीसस पतरस को बुलाया, पतरस को दिखाई दिए, उसे फिर से लव दिया, कहते मैं अब क्या तुम मुझसे प्यार करता है? उसने कहा हाँ। उसने कहा मेरी कलीसिया को चला, मैं तुझ पर कलीसिया स्थापना करूंगा। उसके बाद वही पतरस को जब लोगों ने धमकाया, ये पेंतिकोस के दिन इकट्ठे होकर प्रार्थना करना सीख चुके थे, अब इन्हें लोग त्योहार मना रहे हैं, ये प्रार्थना कर रहे हैं, इनके प्रार्थना के समय को कोई हिला नहीं पा रहा है। सामर्थ्य से भरे, प्रीच किया, लोग चंगे हुए, लंगड़े चले, आगे चले, लोगों ने विरोध किया, यीशु के नाम में यहां कोई बात नहीं करनी आज से। कहता ऐसा तो हो नहीं सकता कि जो हमने आंखों से देखा, कानों से सुना, उसे हम प्रचार ना करें। कहां से आई दलेरी ये? अब वो पतरस पहले जैसा पतरस नहीं रहा था। अब इसने सीख लिया था कि EMERGENCY की प्रार्थना ही नहीं, हमें प्रार्थना में निरंतर रहना है। कि कोई भी संकट आ रहा है, क्योंकि इस दुनिया में रह रहे हो, कुछ भी आता है, कुछ भी होता है, क्या तुम सब कुछ प्रभु पर छोड़ देते हो? तुम्हारा छोटा बच्चा है, तुम कहते हो प्रभु देख लेगा, छोड़ दो इन्हें, खेलने छोड़ दो, वो आग में जाए, वो कोई चीज काट ले, कोई कुछ भी करे, बिस्तर से गिर जाए, तुम ख्याल रखते हो। और भी कोई बहुत सी बार तुम, तुम, तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जहां पर तुम गलती करते हो तो संकट आते हैं। परमेश्वर की ओर से सारी प्रॉब्लम नहीं है। कुछ भी हो जाए, ओ शैतान ने कर दिया, अरे मूर्ख तुम थे, ख्याल तूने नहीं रखा, शैतान ने नहीं दिया, ये ये मूर्खता के कारण आई हुई विपत्ति है। तो आपको इस चीज में याद रखना है कि आपको परमेश्वर के साथ किस रीति से जुड़े रहना है। तो अपना सारा मन प्रभु को दे दे और इसे आदत बना ले अपने जीवन की। एक व्यक्ति था, उसने आदत बनाई थी, उसने प्रेयर करे, पापा जी मेरा एक साल पूरा हो गया, मैंने कभी संडे मिस नहीं की, मिठाई लेके आया हूँ ये डब्बा, मेरा एक साल पूरा हो गया, धन्यवाद, धन्यवाद करने के लिए आया हूँ। लोगों का धन्यवाद रहता है गाड़ियों के लिए, घर के लिए, मकान के लिए, बच्चे की आशीष के लिए, वो है ठीक है, पर आत्मिक उन्नति के लिए आप कितने धन्यवादी बनना चाहते हैं? आत्मिक चीजें कितनी आप मांगते हो? मुझे ये ग्रेस दे प्रभु आत्मिक, मुझे ये आत्मिक क्रिया की ग्रेस दे प्रभु। तो आपको इस रीति से परमेश्वर के सामने चलना है।